नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे Glenmark Pharma के बारे में। आज ही इसका रिजल्ट आया हुआ है, हम आज वीडियो में इसका रिजल्ट की चर्चा करेंगे, देखेंगे रिजल्ट कैसा रहा। इसके साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि रिजल्ट के साथ आने वाले दिनों में इस काउंटर में आपको क्या करना है, अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी है तो क्या करना है, नए पोजीशन बनाने, अगर आप शॉर्ट टर्म बायर हो तो क्या करना है, अगर आप नए पोजीशंस फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हो तो आप क्या करें, एनालिस्ट का क्या रेटिंग है वो भी हम आपको बताएंगे और देखेंगे एनालिस्ट इस स्टॉक के बारे में क्या कहते हैं, प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ, उसके पीछे रीजन क्या है वो भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। चलिए इसी के साथ मैं आपको ग्लेनमार्क का रिजल्ट दिखाता हूं। पहले रिजल्ट डिस्कस कर लेते हैं और देखते हैं रिजल्ट कैसा आया। तो देखिए यहाँ पे मैंने ग्लेनमार्क का रिजल्ट ओपन करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले साल के, मुझे पता ही है क्लियरली दिख नहीं रहा है, लेकिन फिर भी आपको दिखाना चाहूंगा। रेवेन्यू देखिए 23,447.87 मिलियन रुपीस बना है और पिछले साल के सेम क्वार्टर में था ये 23,228.79 करोड़ टू टू मिलियंस। तो नीचे चलते हैं, ये मुझे पता है क्लियरली विजिबल नहीं हो रहा है, फिर भी और है आप आपको और एक बार प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिखाने की कोशिश करूंगा। इस साल देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपका बन गया 2540.42 मिलियन रुपीस, जबकि पिछले साल के सेम क्वार्टर में था 1092.81 मिलियन रुपीस। तो इसी के साथ वापस चलते हैं और एक अलग टॉप जहां पे ये क्लियरली विजिबल है, रेवेन्यू कितना आया, प्रॉफिट कितना आया। देखिए यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है। देखिए तो यहाँ पे मैं हाईलाइट करना चाहूंगा, ड्राइंग्स में क्लियर कर देता हूँ, फिर से हाईलाइट करना चाहूंगा। रेवेन्यू देखिए, रेवेन्यू में बढ़ोतरी 0.94% में रेवेन्यू में बढ़ोतरी देखने को मिली क्वार्टर वन 2021 में। उसी तरीके से कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट प्रॉफिट में आपको बढ़ोतरी देखने को मिली 132.47% 2540.42 मिलियन रुपीस में। कंसोलिडेटेड ईबीआईटीडीए में देखिए यहाँ पे भी देख सकते हो 39.82% की बढ़ोतरी देखने को मिली और ये बन गया 4786.68 मिलियन रुपीस। नीचे आके मैं कुछ और बातें हाईलाइट करना चाहूंगा। इंडिया बिजनेस ग्रो किया 3.68% के साथ 7798.95 मिलियन रुपीस में। यूरोप बिजनेस में ग्रोथ देखने को मिली 12.7। यूएस बिजनेस में देखिए ज्यादा ग्रोथ नहीं, बस 1.61% की। एपीआई बिजनेस में भी ज्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। तो ये बात आप ध्यान में रखिए, यूएस इंडिया बिजनेस में ज्यादा ग्रोथ नहीं है, यूएस बिजनेस में ज्यादा ग्रोथ नहीं है, एपीआई बिजनेस में भी ज्यादा ग्रोथ नहीं है। तो इनका क्या कहना है, सेगमेंट वाइज रेवेन्यू बात करें तो फिर से देखिए इंडिया वाले बिजनेस में ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का 3.68% की बढ़ोतरी देखने को मिली, जबकि ग्लेनमार्क कंज्यूमर केयर बिजनेस में अगर आप देखोगे तो ग्लेनमार्क कंज्यूमर केयर बिजनेस में 15 परसेंट डिक्लाइन देखने को मिली एक्सक्लूडिंग वीवा सेल्स आपको कोविड 19 के चलते, ठीक है। यहाँ पे जबरदस्त यहाँ पे गिरावट देखने को मिली। मैं अगर और नीचे आऊँ तो यूएस के मार्केट में देखो 1.61 परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली। एशिया अफ्रीका अदर रीजन में देखिए डी ग्रोथ हुआ 18.05 परसेंट का, मतलब ग्रोथ देखने को मिला नहीं मिला, ये नीचे चला गया। यूरोप की मार्केट की अगर बात करें तो यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म किया, 12.77 परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली। और लैटिन अमेरिका की अगर मार्केट की बात करें कि वहां पे भी देखिए यहाँ पे डी ग्रोथ देखने को मिला 18.89 परसेंट की। तो चलिए इसी के साथ मैं ऊपर चलता हूँ और कुछ बातें हाईलाइट करना चाहूंगा। तो देखिए यहाँ पे देखने वाली बात यह है, देखिए रेवेन्यू में बढ़ोतरी आई 0.94 परसेंट की, जबकि कंसोलिडेटेड नेट PROFIT में 132.47 की परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली। सोचने वाली बात यह है, देखिए अगर कंपनी की रेवेन्यू में इंक्रीज आती है और नेट PROFIT में इंक्रीज आती है प्रोपोर्शनेटली तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन यहाँ पे देखिए कारण अलग है, रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को नहीं मिला। 0.94 परसेंट जो रेवेन्यू था उतना ही था, मतलब 1 परसेंट से भी नीचे रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिला, लेकिन कंसोलिडेटेड नेट PROFIT में 132.47 परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली। देखिए रेवेन्यू आपको नहीं बढ़ रहा है लेकिन कंसोलिडेटेड नेट PROFIT में बढ़ रहा है, इसका मतलब आपका फाइनल नंबर्स और कहीं से आ रहे हैं। तो और कहीं से आ रहे हैं उसके बारे में अगर हम डिटेल में बात करेंगे तो चलिए मैं आपको हाईलाइट करना चाहूंगा। रिजल्ट पे हम वापस आ चुके हैं फिर से। तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं purchase of stock in trade, ये वाली लाइन हाईलाइट करूंगा, purchase of stock in trade. मुझे पता है आपको क्लियरली दिख नहीं रहा है, लेकिन आप बीएसई के साइड से ओपन करके देख सकते हो। पिछले साल के सेम क्वार्टर में था 2587 मिलियन रुपीस, जो कि इस साल के सेम क्वार्टर में बन गया 217.83 मिलियन रुपीस। इसमें देखिए एक्सपेंस में, ये एक्सपेंस के नीचे आता है, इसमें देखिए जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है। इसी के चलते इनके नेट PROFIT के नंबर में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली है। देखिए बिना रेवेन्यू बढ़े यहाँ पे नेट PROFIT बढ़ रहा है, तो इस बात पे आपको ध्यान देना चाहिए। ये बात आपको कोई नहीं बताएगा, हम डिटेल में पढ़ के आपको बता रहे हैं, रिजल्ट का अच्छे तरह से ENALYSIS करके बता रहे हैं, इसीलिए हम आपको बता रहे हैं। बिना रेवेन्यू के देखिए यहाँ पे नेट PROFIT में बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है। मंडे को मार्केट बताएगा, मार्केट जब खुलेगा तो मंडे मार्केट बताएगा, इसका इफेक्ट आपको स्टॉक के प्राइस में देखने को मिल सकता है। मार्केट कैसे रिएक्ट करता है मंडे उसके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि देखिए बिना रेवेन्यू ग्रोथ के, ठीक है, बिना रेवेन्यू ग्रोथ के फिर से मैं हाईलाइट करना चाहूंगा, बिना रेवेन्यू ग्रोथ के यहाँ पे आपको नेट PROFIT में 132.47 परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है, जो कि थोड़ा सा डाउटफुल है।
और इसे देखना है कि मंडे इसके मार्केट इसके ऊपर कैसा रिएक्ट करता है। तो चलिए चलते हैं, इसी के साथ टिकट टेप पे चलते हैं और जानते हैं एनालिस्ट का क्या कहना है इस काउंटर के ऊपर। तो देखिए हम टिकट टेप पे आ चुके हैं। पहले एनालिस्ट का रेटिंग देख लेते हैं। 25 एनालिस्ट काउंटर को कवर कर रहे हैं, 48% का मानना है कि आप इस स्टॉक पे इन्वेस्ट कर सकते हो। नीचे चलते हैं, नीचे देखते हैं प्राइस फोरकास्टिंग इसका एक बार देख लेते हैं। देखिए हायर एक्सपेक्टेशन, रेवेन्यू एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे। फोरकास्टिंग की जा रही है एक साल के लिए अगस्त 2021 के लिए। करंट प्राइस 475.70 है। अगर अच्छा परफॉर्म करती है तो हाई तक जा सकता है, 663 तक जा सकता है। देखिए 663 तक जा सकता है, अच्छा परफॉर्म करती है तो 663 तक जा सकता है। मीडियम परफॉर्म करती है तो देखिए 468 तक जा सकता है, करंट प्राइस के आसपास जा सकता है, minus one point five one percent के साथ। लो परफॉर्म करती है तो 340 तक जा सकता है, 28.53% नेगेटिव के साथ। तो इसी के साथ चलते हैं, हम वापस अपने चार्ट पे चलते हैं। आ चुके हैं अपने चार्ट पे। 13 मार्च को लो बना है 161 पे, 22 जून को हाई बना है 573 पे। अच्छी खासी बढ़ोतरी थी। इसके बाद यहाँ पे जो न्यूज आते हैं, यहाँ पे जो बड़े ग्रीन कैंडल्स बने, यहाँ पे न्यूज आया ग्लेनमार्क ने अपना इंडिया का पहला लॉन्च किया, आपके कोविड नाइन्टीन की तो की जो दवा थी उसको लॉन्च किया। उसी के चलते यहाँ पे अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली और आपका share price बढ़ के चला गया 573 तक। मुझे पता है बहुत लोग यहाँ पे फंस गए, अपर प्राइस पे बाय कर लिए, लेकिन उसके बाद प्राइस में जबरदस्त करेक्शन देखने को मिला 25% की बढ़ोतरी के साथ। उसके बाद अच्छा खासा करेक्शन यहाँ पे बहुत लोगों को देखने को मिला, बहुत लोग यहाँ पे फंस गए, लेकिन उसके बाद शेयर के प्राइस में देखिए गिरावट देखने को मिली और शेयर का प्राइस आपका 430 तक आस 430 के आसपास आ गया। ठीक है, 430 के बाद देखिए यहाँ पे फिर से शेयर के प्राइस में अभी धीरे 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 करेक्शन आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप क्लियरली देख सकते हो जो मैंने लाइन ड्रॉ करी हुई है यहाँ पे 475 480 के आसपास यहाँ पे एक अच्छी खासी इसको रेजिस्टेंस बना हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए पिछ, पिछले यहाँ पे देखिए दो टॉप बना हुआ था, अभी देखिए फिर से यही 475 480 का लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाने की स्टॉक कोशिश कर रहा है। अगर इसमें स्टॉक सफल होता है तो इससे और भी ऊपर जा सकता है। तो चलिए इसका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज एक बार देख लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे मूविंग एवरेज लिख के रखा हुआ है, 5 डे का आ रहा है 468, 10 डे का 461, 20 डे का 450, 50 डे का 425, 100 डे का 393, 200 डे का 386। देखिए अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है, पहले बात कर लेते हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डिंग और होल्डर हो, आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है, आपका टाइम फ्रेम 1 से 2 इयर्स के आसपास है, तो मैं सजेस्ट करूंगा आपको इसमें कुछ नहीं करने की जरूरत है, आप होल्डिंग को पकड़ के रखो।
स्टॉक अच्छा है, काउंटर अच्छा है, भले इस क्वार्टर में अच्छा परफॉर्म ना किया हो, आने वाले क्वार्टर में अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो कुछ नहीं करना है, होल्डिंग पड़ी हुई है, अब बस अपना स्टॉप लॉस लगा के रखो। स्टॉप लॉस जो है हंड्रेड डे या टू हंड्रेड डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 393 के आसपास आ रहा है और 386 के आसपास आ रहा है, इसके आसपास आप, आप अपना स्टॉप लॉस लगा के रख सकते हो। तो ये हम बात करके अगर अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है तो। तो चलिए जानते हैं, अगर आप फ्रेश इन्वेस्टर हो, नया इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपको क्या करना है। देखिए अगर आप नया इन्वेस्ट करना चाहते हो, हमें लगता है स्टॉक के प्राइस में करेक्शन देखने को मिल सकता है मंडे के काउंटर में, क्योंकि हमने जैसे बोला बिना revenue growth के, ठीक है, बिना revenue growth के यहाँ पे आपको नेट PROFIT में बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है, जो कि थोड़ा सा डाउटफुल है। मंडे को देखेंगे, आने वाले दिनों में पता चलेगा मार्केट इसको कैसा एक्सपेक्ट कर रहा है, क्योंकि revenue growth देखिए 0.94% है, लेकिन आपका नेट PROFIT में ग्रोथ है 132%, जो कि देख इसको देखना है मार्केट इसको कैसा रिएक्ट करता है। अगर मार्केट मार्केट में करेक्शन आता है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, तो आप जो है ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी डेज से फिफ्टी डेज से फाइव डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 468, तो 425 से लेके 468 के अंदर आप हर डिप में इस पे बाय इनिशिएट कर सकते हो, ठीक है। बाय इनिशिएट कीजिए, डिप पे बाय इनिशिएट कीजिए। अगर प्राइस में करेक्शन दिख रहा है तो आप डिप पे बाय इनिशिएट कर सकते हो। ये हम बात करके अगर आप नए फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हो, लेकिन और इसमें प्राइस में करेक्शन आता है तो, तो चलिए बात करते हैं अगर स्टॉक के प्राइस करेक्शन ना दिखे, अगर स्टॉक का प्राइस मार्केट इसको अच्छे तरह से ले ले PROFIT को, 132% का PROFIT है, पता नहीं मार्केट कौन सी दिशा में जा सकता है। अगर अच्छी तरह से ले ले और स्टॉक का प्राइस ऊपर जाए तो तब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए 475 के आसपास यहाँ पे हमें अच्छा खासा रेजिस्टेंस दिख रहा है, जैसे मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ करके रखा हुआ है। इसी लाइन के नीचे ऊपर देखिए कोई भी कैंडल पिछले दो महीने से नहीं बना है। एक कैंडल बना हुआ था, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन की दवा के चलते जो न्यूज आया था उसके चलते बना हुआ था, लेकिन उसके बाद स्टॉक के प्राइस में अच्छी खासी करेक्शन देखने को मिली। अगर ये 475 का लेवल क्रॉस करता है और उसके ऊपर सस्टेन करता है, ठीक है, मैं बार बार बोलता हूँ, देखिए सस्टेन अगर ये करता है, मल्टीपल कैंडल्स मल्टीपल डेज के लिए बनते हैं, तो आप इस पे बाय का पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। 475 के ऊपर आप इनिशिएट करो, आपका इमीडिएट टारगेट रहेगा 500। 500 के आसपास आप PROFIT बुक करो, काउंटर से निकल जाओ, क्योंकि देखिए थोड़ा सा हमें लगता है शॉर्ट टर्म बेसिस पे काउंटर थोड़ा सा वीक रह सकता है, इसलिए हम बोल रहे हैं। तो आप 475 के अगर स्टॉक में तेजी देखने को मिलती है तो 475 के ऊपर जाता है तो मल्टीपल कैंडल्स बनते हैं, सस्टेन करता है, तो आप 475 के आसपास आप इस पे बाय इनिशिएट कर सकते हो। इमीडिएट टारगेट आपका 500 रहेगा, उसके बाद आप स्टॉक से एग्जिट ले, ले सकते हो। तो ये देखिए हम बात करके Glenmark Pharma के बारे में फिर से मैं बताना चाहता हूँ, एक बात फिर से ध्यान देना, देखिए सुनिए, रेवेन्यू में ग्रोथ नहीं है, लेकिन आपका प्रॉफिट में 132% की ग्रोथ है, जो कि थोड़ा डाउटफुल है। मार्केट कैसे रिएक्ट करता है उसके ऊपर ध्यान दीजिए, जिस हिसाब से मार्केट रिएक्ट करता है उसी हिसाब से हम आपको मल्टीपल वेज बताए कैसे इन्वेस्ट करना है, कैसे ग्लेनमार्क काउंटर से पैसा कमाना है। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करना चाहता हूँ, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.